अस्सलामुअलैकुम, मैं जुलेखा अरफा जुलेखास किचन से। तो चलिए आज हम बनाते हैं mutton sukka. बहुत ही मज़ेदार, झटपट घर पर आसानी से बनता है और बहुत ही डिलीशियस होता है। वैसे ये है ना एक साउथ इंडियन डिश है, बहुत ही मज़ेदार, फ्लेवरफुल है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी डिश बनाते हैं आज की। चलिए, ये है आधा किलो मटन, आधा हड्डियों वाला है और आधा बोनलेस है। चूल्हा फास्ट आंच पर चालू कर दीजिए। एक टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दीजिए। नमक स्वाद अनुसार डालकर आधा छोटा चाय का चम्मच हल्दी पाउडर और आधा छोटा चाय का चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालकर बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए और एक दो मिनट तक फास्ट आंच पर भून लीजिए। जब एक दो मिनट हो जाए भून कर और ऐसा पानी छूटने लगे तो इसमें डाल दीजिए पानी हम बॉईल करने के लिए। वह गलना भी तो चाहिए ना मटन को। तो मैंने एक कप पानी डाला, आप चाहे तो थ्री फोर्थ कप भी डाल सकते हैं। ढाक दीजिए और इसे सीटी लगा लीजिए। तकरीबन फास्ट आंच पर एक सीटी खिला लीजिए और उसके बाद तकरीबन मैं है ना इसे आठ नौ मिनट तक स्लो आंच पर पकने देती हूँ। हमें यहाँ पर मटन ना पूरी तरीके से नहीं गलाना है, तकरीबन समझिए ना एटी नाइन्टी परसेंट तक गलाना है। नाइन्टी परसेंट तो आराम से गल जाएगा आठ नौ मिनट के अंदर। क्विकली एक सूखा मसाला बना लेते हैं। तो ये है तकरीबन दो छोटे चाय के चम्मच साबुत धनिया, एक डांडी दालचीनी की, डेढ़ छोटा चाय का चम्मच सौंफ, एक छोटा चाय का चम्मच साबुत ज़ीरा, चार पाँच हरी इलायची, चार पाँच लौंग, एक छोटे चाय का चम्मच काली मिर्च साबुत वाली, एक बादियान का पीस आप देख सकते हैं, एक बड़ा तेज पत्ता और मैंने दो या तीन सूखी हुई लाल मिर्च ली है। वो है जो स्पाइसी वाली आती है वो, इसके लिए मैंने दो या तीन ली। अगर आपके पास कश्मीरी हो तो आप चार पांच ले लीजिएगा। अब ये सारी चीज़ों को ना हम ये सारे मसालों को पहले भून लेते हैं। भूनने से बहुत ही अच्छा स्वाद आएगा। तो आप फ्राई पैन के अंदर इन्हें डाल दीजिए और तकरीबन बार बार चलाते हुए फास्ट या मीडियम आंच पर इन्हें दो तीन मिनट तक भून लीजिए, या तब तक भूनिए जब तक बढ़िया सी खुशबू आना शुरू ना हो जाए, तब तक इसे भून लीजिए। तेज पत्ता थोड़ा सा बड़ा लग रहा है तो मैं इसे दो तीन पीस करके अच्छे से भून लेती हूँ। मैंने मीडियम आंच रखा है, अच्छा भून जाता है। दो तीन मिनट के बाद चूल्हा कर दीजिए बंद और इसे कम्प्लीटली ठंडा हो जाने दीजिए। जब ठंडा हो जाए तो इसे मिक्सर जार के अंदर डालकर बिना पानी डालकर इसे पाउडर के हिसाब से पीस लीजिए। ऐसे आपने जो साबुत लाल मिर्चें कश्मीरी वाली ली तो बढ़िया सा कलर आ जाएगा, बट मेरे पास तो थी नहीं, तो यहाँ पर मैं क्या कर रही हूँ, एक छोटा चाय का चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालकर इसे मिक्स कर लेती हूँ। तो ये देखिए बढ़िया सा कलर आ गया ना। तो आप भी ऐसा कर सकते हैं अगर आपके पास कश्मीरी वाली सूखी लाल मिर्च ना हो तो। तो चलिए अब इसे हम साइड पर रख देते हैं हमारे मसाले को। चलिए तकरीबन आठ नौ मिनट हो चुकी थी, मैंने चूल्हा कर दिया था बंद और कम्प्लीटली प्रेशर निकल जाए तो ये देखिए चेक कर लीजिए, तकरीबन eighty five to ninety percent तक गला हुआ होना चाहिए। बाकी का हम पतीली में गला लेंगे। तो चूल्हा चालू कर दीजिए पतीली का, उसमें तेल डाल दीजिए। तेल अच्छा गर्म हो जाए तो कुछ आठ दस कड़ी पत्ते डाल दीजिए, क्योंकि ये एक साउथ इंडियन डिश है तो कड़ी पत्ते तो लगते ही हैं।
और इसमें डाल देती हूँ मैं एक टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट और इसे भी डालकर फास्ट आंच पर भून लीजिए। तब तक भूनिए जब तक इसके कच्चेपन की खुशबू नहीं चली जाती। चूल्हा कर दीजिए स्लो आंच और वो जो मसाला साइड पे हमने रखा है पीसा हुआ वो डाल दीजिए। और अब बस इसके अलावा हमें मसाले डालने नहीं है, इसे मिक्स कर दीजिए। मैंने आधा कप साइड पर पानी रखा है, अब इसमें से थोड़ा डाल दिया और इसे बार बार चलाते हुए अब मैंने मीडियम आंच फिर से कर दिया है। चलाते जाएं और इसे भूनते जाएं तेल के अंदर, तो इससे क्या मसाला भुना जाएगा ना। अच्छा, तकरीबन हमें पाँच छः मिनट तक भूनना है, बट दो तीन मिनट के बाद मुझे एक चीज़ याद आई कि मैंने प्याज तो डाली नहीं, साइड पे रखी थी। तो मैं क्या कर रही हूँ, ये प्याले के अंदर ये मसाला पूरा मैंने निकाल लिया। फिर से मैं क्या कर रही हूँ, थोड़ा सा तेल डाल रही हूँ वही कढ़ाई के अंदर। एक सूखी लाल मिर्च मैं साइड पर रखी थी वो भी डाल देती हूँ। फिर से दो तीन कड़ी पत्ते डाल देती हूँ। वो देख सकते हैं आप, मसाला <laughs> मैंने निकाल लिया। और दो मीडियम साइज़ की छुंदा प्याज यानी कि बारीक कटी हुई प्याज डाल देती हूँ और इसे फास्ट आंच पर बार बार <laughs> चलाते हुए भून लीजिए। तब तक फ्राई कीजिए ये प्याज को जब तक ये कलर चेंज होना शुरू ना कर दे। लेकिन आपको ये सबसे स्टार्ट में जब कढ़ाई में पका रहे तभी वो करना है और फिर मसाले डालने मेरे तरह मत कीजिएगा, भुलक्कड़ मेरी तरह मत बनिएगा, पहले ही कर लीजिएगा, ठीक है ना। जब देखें आप इस तरीके से भून चुके हैं प्याज, तो ये जो मसाला मैंने साइड पर दो तीन मिनट के लिए भूनने के लिए रखा था वापस इसे डाल देती हूँ और बाकी का जो दो तीन मिनट भूनने का बचा हुआ है उसे मैं भून लेती हूँ। तो इसमें भी मैं थोड़ा-थोड़ा पानी डाल रही हूँ फिर से और इसे अच्छे से बढ़िया से बाकी के दो तीन मिनट भून लेती हूँ। लेकिन आप पहले प्याज डाल दीजिए, उसे भून लीजिएगा और फिर अदरक लहसुन डालकर फिर मसाला डालकर पाँच छः मिनट तक भूनिएगा। आप मेरी तरह भुलक्कड़ मत बनिएगा। आप चाहें तो थोड़ा मटन के स्टॉक का पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं अगर आपको लगा है कि पानी ज़्यादा है तो मटन के स्टॉक का, बट मैं नहीं कर रही क्योंकि मैंने अस्सी परसेंट नाइन्टी परसेंट गलाया है, तो मैं सोच रही हूँ बाद में एक साथ ही डाल देती हूँ। जैसे ये देखिए भून लिया है बाकी का तीन मिनट भी और ये मटन के साथ पानी के साथ मैंने मटन के स्टॉक के साथ डाल दिया है। इसे एक बार चला लीजिए, फास्ट आंच पर चूल्हा कर दीजिए और थोड़ी सी कोतमीर यानी कि हरा धनिया बारीक काट कर डाल दीजिए। इसमें उबाल आ जाता है तो स्लो आंच करके मैं तो इसे ढक कर तकरीबन पंद्रह सत्रह मिनट तक पकने दीजिए, या तब तक पकाएं जब तक गोश्त पूरी तरीके से गल नहीं जाता। अब बात यह है कि यहाँ सूखा गो-, गोश्त बोला जाता है तो सूखा होना चाहिए, बट मुझे थोड़ा सा पानी वाला चाहिए तो मैंने इसलिए इसे थोड़ा सा भिजभिजा टाइप रखा है, आप देख सकते हैं ऐसे। पंद्रह सत्रह मिनट हो चुके हैं, गोश्त बढ़िया सा जो बाकी का गलना था वो गल चुका है। हल्का मुझे नमक कम लग रहा है तो मैं यहाँ एडजस्ट कर लेती हूँ, आप भी चाहें तो एडजस्ट कर लीजिए, मिक्स कर लीजिए। चूल्हा मैं मीडियम आंच करके थोड़ा अभी भी मैं सुखा लेती हूँ पानी, क्योंकि मैं तो रोटी के साथ सर्व कर रही हूँ, आप चावल के साथ सर्व कर रहे हैं तो इतनी ग्रेवी रहने दीजिएगा। या फिर आप चाहें पूरी तरीके से सुखाना चाहते हैं तो तब तक पकाएं मीडियम आंच पर जब तक तेल नहीं छूट जाता।
जब हम मसाला भूनते हैं तो आप थोड़ा स्टॉक का जो पानी है मटन का वो डाल सकते हैं, लेकिन पूरा मत डालिएगा। थोड़ा और ज़्यादा भूनने के लिए पानी चाहिए तो फ्रेश पानी ले लीजिएगा, लेकिन थोड़ा जो स्टॉक रहने दीजिएगा मटन में, क्योंकि जब हम बाद में मटन के साथ स्टॉक डालेंगे ना तो उसको मिलाकर फिर जो एक बढ़िया स्लो आंच पर पकेगा तो बहुत मज़ा आएगा, लजीज लगता है टेस्ट में। चलिए, मुझे जितना सुखाना था मैंने उतना सुखा लिया। चूल्हा मैं कर देती हूँ बंद। खूब सारी बारीक कटी हुई कोतमीर यानी कि हरा धनिया मैं डाल देती हूँ और ये बन गया हमारा बढ़िया सा मटन सूखा। सर्व मैं तो रोटी के साथ कर रही हूँ, आप चाहें तो बटर नान, पराठा, रुमाली रोटी किसी के भी साथ सर्व कर सकते हैं। वैसे इनमें से कुछ की रेसिपी लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप चाहें तो चावलों के साथ भी सर्व कर सकते हैं। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो एक लाइक तो बनता है, लाइक कर दीजिए ये वाले वीडियो को। उससे ज़्यादा अच्छी लगे तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। और अगर आप बनाएं तो हाँ, मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो बस फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल देन टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।